हेलो गाइज वेलकम तो दे शिक्स वीडियो प्रोजेक्ट सीरीज होटल मैनिमिन सिस्टम ठीक है तो पिछले पांच वीडियो में हम काफी कुछ कर चुके हैं अगर मैं आपको यहां से दिखाऊ इसके स्टार्टिंग से तो हमने अपना प्रोजेक्ट का फस्ट पेज बनाया जो कि मेरे बिल्कुर correct credentials यहां पर मैंने लॉगन पर प्लिक करता हो तो यह वाला फ्रेम म 네यन फ्रेम से अपना more पूरा project control होगा, ठीक है, आपने अगर देखो, तो मेरे पास यहाँ पर एक menu bar था, जिस पर दो menus थे, और फ़री हाँ पर मेरे पास यह menu items थे, ठीक है, तो इस video में हम in में से menu item बनाने वाले हैं, जो की होगा, add employees, ठीक है, class menu में जानना है, और यहाँ पर आपको class बनानी है, add employee के नाम से, ठीक है, तो यहाँ पर add employee के नाम से, मैंने यहाँ पर class बनाई, ठीक है, जो extra है, उस सब को हटा देते हैं, ठीक है, perfect है, बिल्कुल ठीक है, अब यहाँ पर आपको extend कराना है, jframe को, जैसा कि हम पिछली अभी त अभी तक की सभी classes को करते हैं, ठीक है, jframe को आपने यहाँ पर extend कराया है, यहाँ पर import कराते हैं, swing package को यहाँ पर import कराते हैं, तो javax.swing.start, ठीक है, बिल्कुल perfect है, अगर आप देख पाने हैं, तो मेरे पास बहुत सारे labels हैं, ठीक है, बहुत सारे text fields हैं, ठीक है, और अगर आप job के सामने देखेंगे, तो मेरे पास वहाँ पर एक combo box भी है, ठीक है, यह choice होती है, drop down है basically, ठीक है, इसमें से हम कुछ भी select भी कर सकते हैं, ठीक है, gender मेरे पास जो male और female है, वो एक radio button है, ठीक है, तो right में देखोगे, अगर आप तो मेरे पास यहाँ पर एक image भी है, ठी ठीक है, ठीक है, label बनाने के लिए मैंने हाँ पर constructor बनाया, जितने भी labels हैं अपने पहले सभी वो labels define करेंगे, ठीक है, तो add employ, अब labels जो हैं, वो में किसी दूसरे function में मैंने चाहिए है, ठीक है, उनका इस constructor के बाहर कोई use ही नहीं है, तो उनको globally declare करने का कोई फायदा नहीं ह जितने में लेबल से उन सबको मैं यहाँ पर declip कर रहा हूँ, ठीक है, तो j label, name के नाम से suppose, ठीक है, is equals to new j label, ठीक है, और यह है मेरा यहाँ पर name, ठीक है, बिलकुल perfect है, ठीक है, यहाँ यहाँ पर यहाँ नाम से पहला j label है, तो फिर मैंने यहाँ पर गिया name.setbounds, ठीक है, इसको setbounds करते हैं, ठीक है, कि इसको एक फ्रेम पर अपने कहाँ पर लेकर आना है, तो वहाँ पर अगर आप देखोगे, तो उपर से तो वह इतनी नीचे नहीं है, लेकिन left से वह काफी आ गए, ठीक है, तो मैं हाँ पर दे रहा हूँ 60, ठीक है, उपर से रखते हैं support 30, ठी ठीक है, ठीक है, तो support 30 देते हैं इसकी ठीक है, ठीक है, और फिर add करा देंगे name को, ठीक है, तो name को मैंने हाँ पर add करा दिया, ठीक है, अब लेकिन मैंَ कोई हैं- हाँ पर 0000000D, ठीक है, ठीक है, मैंने हाँ PNULK किया, सेट बाॉंच के आपर है, ठीक है सेट बाॉंच में लोकेशन गया देनी है, यहाँ पर 400, 200, ठीक है ओर 600, 400, यह भी में पो पता नहीं का पर आएगा मैं देखांगा अभी, पिर मैंने यहाँ पर होगी है, सट विदिबल रूउ, मैं अभी सिफ चला के देख रहा हूं ठीक है ठीक है उसका object बनाया class को और इसको मैंने किया setVisibleTrue ठीक है dot setVisibleTrue बीच में semicolon लगए उसको हटाते हैं ठीक है अब इसको चलाता हूँ मैं बस मैं कोई ये चेक करना है कि कहां पर आया label लेबल काफे ठीक आया है लेकिन अगर आप original मेरा इतना नहीं है काफे बढ़ा है है 14 जायद है तो आपтесь कि इसके साइस को बढ़ाना पड़ेगा तो ये उसको साइस को बढ़ाए तो हम liar यहांपे 1 फोन क्लास होती है उसको यूस करना पड़ेगा तो name.set font यहां पर बने किया ठीक है और new font यहां पर font class का object बनाया ठीक है यहां पर कौन सा font दें आहां serif दें किया तहोमा देते है तहोमा ठीक रहेगा ठीक है और यहां पर देते है font. यहां पर देते हैं font.plane यहां पर देते हैं font.plane यहां पर देते हैं 17 चल रहा है नहीं चल रहा है तो मैंने यहां पर किया import java.awt.start ठीक है awt यहां पर होता है abstract window toolkit ठीक है swing की तरह ही गाम करता है बिल्कुल ठीक है अब यह सभी आप awt में भी कर सकते हैं ठीक है ठीक है तो अब इसके respect में जो text field है वो बनाते हैं text field को मैंको उपर यहां पर define करना पड़ेगा क्योंकि text field मैंको नीचे function में चाहिए होगी जो कि action perform function होगा ठीक है तो j text field यहां पर मैंने t1 दिया हां ठीक है वो पता नहीं पहले क्या हो गया था ठीक है तो t1 is equals to new j text field ठीक है f i tld ठीक है j text field और फिर t1 dot set bounds करेंगे इसको t1 dot set bounds ठीक है तो अब 120 तक तो यह ही जाएगा कि अधिक है 120 और 60 120 और 60 तो 180 तक तो मेरा लेबल ही जाएगा ठीक है तो 180 से दीक है मैंने 9ड धेंटेंगेगा 200 शills ने अथि हके 200 देते हैं ऊपर से इतने पर इचीए में में को 120 यह 30 पेक है बिल्कुल सेम लेंथ रखते हैं इसकी ठीक है एक बाद चला के देखते हैं मेंको लग रहा है टेक्स विल की यो लेंथ है वो बढ़ानी पड़ेगी बहुत छोटा है लगाई था मैंको 150 रखते हैं ठीक है अब ठीक है या अब ठीक है ठीक है तो मैं पास total 8 लेबल्स है ठीक है तो इसको कॉपी किया मैंने अरे कॉपी किया और यहां पर नीचे इसको पेस कर दिया ठीक है तो जो next मेरा लेबल है वो age के नाम से है तो यहां पर मैंने डाला age ठीक है और एज लिखा मैंने हाँ पे इसको कॉपी किया मैंने हाँ ठीक है यहाँ पे थोड़ी बहुत कॉपीबई पेस्टिंग चलेगी ठीक है अब अब यहाँ पे एक चीज है कि में को इसकी हाइट भढ़ाने पड़ेगी ठीक है क्योंकि उपर से यह 30 पर था नेम जो था अब ही नेम और एज मेरे एक जगा आएंगा अब इसको ऑपर से बहुत अब बढ़ाते हैं इसको कितना करें है उप्स्टी बढ़ाते हैं तेक्स पील हो रही है मैंने दोनों एटी कर दीधिया इसके ठीक है तीवन है वह टेक्सपील को टीटु गिया मैंने जहां पर टेक्सपील को डिधाइंट भी करना पड़ेगा यहां पर तो मैंने आप लिखाँ T2 आहां या बिल्कुल परफेक्ट आया है, ठीक है बिल्कुल परफेक्ट है, कोई दिहकत ही नहीं है मेर पास यहां पर Gender है, लेकिन Gender के आगे रेडियो बतन्स है ठीक है, लेकिन सब से पहले Gender बनाते है तो.. यहांपे मैंने गिया, और यहांपे झैंटर बनाया है जेंडर सबके बादें बनाएंगे ठीक है? अब यहां पर यह है कि 30 और 80 के बीच में 50 का गैप है ठीक है? तो सबके बीच में gap जो है वो सेम होना चाहिए तो यहां पर 130 कर देता हूँ, इसको इनके बीच में 50 का gap होगा लेकिन अगर इससे क्या होता है इसे दिखने लिए होडा अच्छा लिखता हो अगर आपके लेबels के बीच में जगने वो अब की आपके 50 का gap करना है, ठीक है, तो ये कुछ ऐसे चलता है, ठीक है, अब इसको भी बात में देखेंगे, ठीक है, क्योंकि इसके आगे भी radio, वो लगा आनी हो, क्या करते हैं उसको, radio buttons, ठीक है, तो इसको, मैं सोच रहा हूँ, पहले सभी text field लगाते हैं, उसके बात फिर radio buttons लगाते हैं, पहले सभी text fields लगाते हैं, अब यहाँ पर भी, वो 180 था, ठीक है, तो यहाँ आप इसको 180 का gap करते हैं, ठीक है, चला के दिखाता हूँ आपको, वो बिल्कुल नीचे आएगा, उसके, बिल्कुल perfect आया है, ठीक है, मैं को इसको frame का थोड़ा side बढ़ाना पढ़ेगा, इसको बढ़ाते हैं, अभी, ठीक है, तो कोई चक्कर नहीं है, अब जॉब के बाद, जो next है, वो है मेरा salary, ठीक है, ऐसे, एलले, आरवाई, salary आ गया, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल perfect है, लेकिन इसके नीचे मेरे पास, यहाँ पर text field भी है, तो text field को मैंने यहाँ से copy किया, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अब जो देख रहे हो, आप ये 2,2,3 पर है, ठीक है, और तो इसको भी इसके आगे लेकर आना है, तो मैंने इसको 2,3 पर डाला, ठीक है, यह T2 नहीं है, T2 पर वाल text field के इसको T3 करते हैं, ठीक है, और ऊपर मैं को T3 को define भी करना पड़ेगा, तो मैंने अधार और email है, तो इसको पूरे को copy करते हैं, तो मैंने हाँ पर इसको 3 बार paste कर दिया, ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले मेरे पास phone, PH20, ठीक है, यहाँ पर मैंने किया phone, और यह हुआ phone, ठीक है, ठीक है, बिल्कुद परफेक्ट है, ठीक है, लेकिन अब ये 230 पर है, मैं ठीक है, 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 ठीक 280 है, तो इसको रखते है, 3330, ठीक है, नीचे बाए यह text field है, उसको रखते है, T5, ठीक है, और यह जो होगा, यह भी होगा, 3330, ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट है, अधार के बाद जो मेरा है, वो है email, ठीक है, यह email है, इसको email किया, ठीक है, select करा, control C, control V, control V, कहा गया, and control V, ठीक है, अब वो 330 था, तो इसको रखते हैं, 380, ठीक है, और यहाँ पर इसको भी रखते हैं, 380, ठीक है, और वो T5 था उपर, तो इसको रखते हैं, T6, ठीक है, सभी text field इसको उपर डिकले करते हैं, T4 and T5 and T6, ठीक है, तो चला के देखते हैं, shift F से दबाया, मैंने चला आने के लिए, या, बिल्कूल perfect है, बस इसकी length थोड़ी से में को बढ़ानी है, तो set bounce कहाँ पर लिखा हुआ है, हमने, set bounce हमने लिखा हुआ है, यहाँ पर इसको 400 से भढ़ा के, कितना करते हैं, 700 करके देखते हैं, यह तो कुछ ज़्याद ही होगे, इसको 500 करते हैं, 500 में ख ठीके, लेकिन अगर आप देखो, तो मेरे, यहाँ पर मेरी images भी हैं, ठीके, तो इस image के लिए मैं को size को बढ़ाना पड़ेगा, ठीके, तो इसके size करते हैं, size इसका 800 कर देते हैं, ठीके, तो shift F सिद दबाते हैं, इतने में image आ जानी चाहिए, वैसे, देखेंगे अगर image ना टेकले करते हैं, तो J radio button और यहाँ पर R1 और R2 कूट में को दो radio button चाहिए, यहाँ पर male है या female है, उसको check करने के लिए, ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे R1, R1 is equal to new J radio button, ठीक है, और इसके अंदर जो past करेंगे, वहाँ पर az it is लिखा आएगा, ठीक है, तो फिर R1 dot set bounds मै वह स्टार्ट हो रही है 200 से थीक है तो रेडियो बटन बिलकु टेक्स पील के नीचे आया आ ना चागि तो मैंने सको 200 से स्टार्ट किया थीक्षे अलेकिन अगर आप जेंडर की हाइट देखोगे तो वो है 130 ठीक है तो वो उसके बिलकुल सामने आने चाहिए जेंडर के तो मैंने इसको 130 गिया ठीक है लेकिन में को मेल और फीमेल बहाँ पर दोनों एक ही उसमें लाने है लाइन में तो में को इसको ज़्यादा नहीं देना ठीक है इसको limited देते हैं तो इसको मैंने दिया 70 and width तो हम 30 देगे रहे हैं ठीक है add किया मैंने हाप पर r1 को या ठीक है चला गे दिखते है आ या ठीक है बस इसकी जो वो है वो भढ़ानिय में वो क्या कहते है फोंट भाई फोंट चैंज करना है ठीक है फोट अच्छा नहीं लग रहा तो r1.6 phone मतलब वह छोटा अले लग रहा ठीक हो अच्छा तो लग लग रहा लेकिन छोटा लग रहा तो यही फोंट देते है तो हो मा ठीक है और यहां पर लिगते है देते हैं 14 ठीक है 14 देखे देखता हूं मैं को पता नहीं कहां कितना आएगा या ठीक है थोड़ा बढ़ाते हैं नहीं तो 16 करते है 16 किया मैंने हाँ इसको हाँ better ठीक है अब ऐसे ही मैं को यहाँ पर female वाले को बनाना है तो इसको कॉपी किया और में को जितनी भी आर्वन है उनको रिप्लेस करना है विए को रट्टू से ठीक है तो इसको रखते हैं कि यह 270 तक आ रहे है न इसको 290 रखते हैं आँ देखे देख रहा हूं जादा आ गयो गया जादा आ गयो यह भाई यह तो 250 रखते हैं ठीक है तो इसको 60 देते हैं तो इसको तो थोड़ा कम करना पड़े और कूछ चेंज कर ने पड़ेंगे नहीं, यह 70 जाएगा, ठीक है, मैं को size थोड़ा कम करना बड़ेगा, ठीक है, तो size थोड़ा कम किया, यहाँ पर, ठीक है, इसको 70 करते हैं, अब, हाँ, better, बहुत better, ठीक है, 280 करते हैं, थोड़ा सा और आगे जाएगा, ठीक है, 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 ठीक है तो यहां पर combo box का बनाते हैं, ठीक है, आगे जाकर फिर कभी choice का बनाएंगे, आगे जाकर लेकिन पका बनाएंगे choice का ठीक है, लेकिन यहां पर combo box का बनाते हैं, ठीक है, तो यहां पर मैंने इसको define किया, ठीक है, j combo box, b capital आएगा, ठीक है, c1 और यहां पर combo आएगा, ठीक है, तो इसको नीचे आके डिकले करते हैं, कहा पर आएगा, जॉब के नीचे आएगा न, या, तो C1 is equal to new J combo box, ठीक है, अब यहाँ पे इसके अंदर एक string लेता है, ठीक है, यह जो लेता है, एक string लेता है, C2 नी, C1, या, अब यहाँ पे इसके अंदर, जो आप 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 देखें इसको लेते हैं, str, ठीक है, और is equals to, yeah, तो यह एक area of string में को यहाँ पे डालनी पड़ेगी, ठीक है, अब यहाँ पे drop down में क्या क्या हैगा, मैं को यहाँ पे drop down में डालना हैं, किस तरह की jobs अपने बास hotels में हैं, ठीक है, hotel में basically, जो होता है, reception में बंदे बैटते हैं, वो होत है, manager होता है, ठीक है, तो वो सब में को यहाँ पे डालना है, ठीक है, तो इसके अंदर जो डालना है, उएक area of strings हैं, ठीक है, आप यहाँ पे देखे रहे हैं कि में यहाँ बहुत सारी strings है, ठीक है, तो यह पूरा area of string है, और फिर आपको इस str को उठाके इसके अंदर डाल देना यह अब यहाँ पर क्या होगा कि जितनी भी मेरे पास यहां पर यह सब भी वेल्यूज है इस एरे की ठीके वह सब भी इस उस डॉप्डाउन में ऐए घिक तु यहाँ पर यह हो रहा है ठीक है मैं आपको दिखा भी देता हूं कि जॉब कितनी उपर से मेरी 180 पर से है, ठीक है, और जितनी मेरी यहां पर text field की length है, उतनी ही length में combo box की रखता हूँ और उतना ही मैं size रखता हूँ, ठीक है, और फिर मैंने यहां पर add किया C1 गो, बिल्कुल perfect है, चला के देखते हैं, तो यह, बिल्कुल सही है, ठीक है, यह और मैंने उसी string को उठा के यहां पर combo box के अंदर डाल दिया, ठीक है, तो मिरे पास उसी वज़े से मिरे पास यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आपने देखा होगा, तो यहां पर मेरे पास एक label भी था, जो बोल रहा है, add employee details, ठीक है, तो सबसे पहले image लगा ठीक है, image लगाने के लिए मैं को यहां पर image icon के नाम से मैं को यहां पर यहां पर बनाना पड़ेगा, तो मैंने हां पर image icon class object बनाया, icon is equals to new, and image icon, ठीक है, ठीक है, ठीक है, फिसके अंदर मैंने पास किया class loader dot to get system resource, यही बिल्पकुल, ठीक है, उसके अंदर इमेज पढ़िय image की कौन सी image है, 10th और jpg है के हाँ, यही image है, ठीक है, या, बिल्कुल यही image है, जो मैं को आपर लगानी है, ठीक है, तो मैंने यहां पर, मैंने हापर लिखा, tenth dot jpg, ठीक है, अब एक j label के अंदर मैं को इसको डालना पड़ेगा, तो j label मैंने हापर लिखा, l1 के नाम से ठीक है, अब l1 dot set bounce में को यहां पर करना पड़ेगा, ठीक है, set bounce में मैं को image कहां पर देनी है, आप देख रहे हैं कि 200 plus 150, 350 दग तो मेरी text फील ही जाएगी, ठीक है, तो उसके आगे मैं को इसको देना पड़ेगा, ठीक है, तो 400 पर देते हैं, ठीक है, 400 उपर से 10 देते हैं, 10 तो बहुत कम हो जाएगा, क्योंकि मैं पास label भी आएगा, कितना देते हैं, एक्ती देते हैं, बाद में चेक कर लेंगे, अगर नहीं होगा है, ठीक है, और इसको देते हैं 500, 500, ठीक है, मैं सीवाब भी चेक कर रहा हूँ कि image कहां पर आएगी, क्योंकि मैं को कोई idea नहीं ह इसने बोले है, null pointer exception, null pointer exception यहाँ पर अब देखो, ठीक है, बहुत बंदों को यह वाला error आता है, ठीक है, मैं बहुत बार वबता आ चुक हूँ, मैं मेरे पास यहाँ पर exception आई है, exception in threadman java.lang.null pointer exception at image icon, ठीक है, तो यह बहुत बंदों को error आती है, मेरे पास इतने message जज़ आत है, कि मैं को इस exception के ऊपर एक अलग से वीडियो होना नहीं पड़ गई, कि यह भाही, यह exception ऐसे आती है, और ऐसे ठीक होती है, ठीक है, तो मैं एक बाब फिर से इस वीडियो में repeat कर देता हूँ, यह exception आती है, ठीक है, यहाँ पर यह बोल रहा है, कि java.lang.null pointer exception, ठीक है, at image icon मतलब यहाँ पर image icon class, जो है आपकी, ठीक है, उसमें आपने जो address पास किया है, image का, उस address पर उसको वो image नहीं मिल रही, ठीक है, तो यह error इस वज़े से आती है, null pointer exception मतलब है, कि उसको वहाँ पर image नहीं मिल रही, जहाँ पर आपने वो image पास किये, ठीक है, अब मैंने हाँ प अब इसको चला के देखते हैं, तो बिल्कुल perfect आएगी, ठीक है, पर image तो काफी सही आई है, problem यह है, कि image का size काफी बड़ा है, तो image का size ठीक करना पड़ेगा, मैंको, तो image के size को ठीक करने के बिल्कुल ही करेंगे, जैसे हम पीछे करते हैं, image I2 का मैंने यहाँ project बनाया, और new image, ठीक है, और new image नहीं, अरे sorry, क्या कर रहा हूँ मैं, I1.getImage, यहाँ पर, getImage के बाद मैं को यहाँ पर लिखना पड़ेगा, getScale instance, अरे वो ही, जल्दी जल्दी में क्या हो रहा है, getScale instance, यहाँ पर लिखा, और यहाँ पर, अब यह तीन आर्गुमेंट लेता है, ठीक है, सबसे पहला जो आर्गुमेंट होगा, वो उसकी width होड़ेगा, तो I3 मैंने हाँ लिया, go to new, image icon, ठीक है, यहाँ पर I2 डाला मैंने, इसको S को हटाते हैं यहाँ से, और यहाँ पर डाला I3, ठीक है, बिल्कुल perfect है, चला के देखते हैं, इसके size को भड़ाते हैं, यहाँ पर इसको करते हैं, 850, स्पोस, 850 क्या है मैंने हाँ better, काफी better है, image को मैं को थोड़ा सा align करना मड़ेगा, ठीक है, तो यहाँ पर इसको किया, 380, ठीक है, इसको थोड़ा सा ओपर करते हैं, 60 किया मैंने इसको, मैं को बस चेक करना है कि ठीक आ रहा है या नहीं आ रहा, इसको change करते हैं, इसको करते हैं, 450 और into 450, अब होपसो बह सही आएगी, काफी better आई है, ठीक है, ठीक है, काफी better है, ठीक है, अब यहाँ पर थोड़ा सा इसको 540 करते हैं, या, बिल्कुल perfect है, ठीक है, लेकिन अब frame के color को मैं को change करना है, तो यहाँ पर मैंने निखा, get content pane, ठीक है, इसको white करते है, get content pane, dot set, background, ठीक है, यहाँ मैंने ठीक है, color.white, ठीक है, बिल्कुल perfect है, चिला के देखते हैं, यह तो बिल्कुल perfect है, कोई दिककत ही नहीं है, इसमें तो, ठीक है, अब तीन चीज़े हैं, ठीक है, मैं को यहाँ पर तीन चीज़े अलग दिख रही हैं, सबसे पहले तो मैं को इसके background color को change करना है, फिर मैं को radio buttons के background color को change करना है, ठीक है, क्योंकि वह अभी white नहीं होए वे, तो मैं को यह करना है, और मैं को frame को थोड़ सा आगे बढ़ाना है, क्योंकि यह left की तरफ जादा align होए वह है, center में नहीं है, ठीक है, तो सबसे पहले frame इसके background color को change करते हैं, जो हमारे radio buttons है, ठीक है, यहाँ पर यहाँ पर लिखना है, r1.set background यहा, set background और color.white ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो सबस्वात फिर यहाँ पर r2.setBackground और color.white ठीक है और फिमे को यहां पर भी यहां पर भी देते हैं यह चीज तो c1.setBackground और color.white परफेक्ट बिल्कुल अब चला के देखते हैं ठीक है परफेक्ट बिल्कुल ठीक है इसको नीचे आते हैं इसको थोड़ सागे बढ़ाना है वेको ठीक है यहां पर इसको 450 करते हैं काफी बेटर काफी बेटर लग रहा है जब मैं यह वाला प्रोजेक्ट बना रहा था तो तो मैंने एक चीज का ध्यान रखा था मैं आपको उतातों वह चीज क्या थी सपोस्थ यहां पर डैशबूर्ड खोला मैंने यह डैशबूर्ड खोला मैंने अभी वो फ्रेम जो है connected नहीं तो मैंको इस फ्रेम को अभी अलग से खोलना पड़ेगा ठीक है तो यह डैशबूर्ड के ऊपर जब यह फ्रेम आये ना ठीक है तो जो ताज होटल ताज ग्रूप वेलकम स्यू जो है यह इसके सेंक्टर में ह हो तो मैंको ताज ग्रूप को थोड़ सा नीचे करना है ठीक है छोटी-छोटी चीज़ है ना उसको देखने में अच्छा बनाती है बस और कुछ नहीं है ठीक है यहाँ सिक्स्टी के जगा मैं इसको 80 करता हूँ ठीक है खुई रहे हैं ठीक है आप फोड़ असा बैटर है बस में को इसको आगे बढ़ाना है ठीक है तो इसको गैंसल किया मैंने आप है यह खुलावा इसको भी गैंसल करते है ठीक है अब जो मेरा है अपर यह हैboys इसको थोड़ सा और आगे बढ़ाते है तो इसको मैंने हाँ पर 500 किया, ठीक है, डेशबूर्ड खोल के एक बाद चेक कर लेता हूँ यार, थोड़ा सा और आगे बढ़ाना है, बस थोड़ा सा और कहां गया, एड़ंप्लोईज में इसको कर देते हैं, 540, हाँ, बिल्कुल पर्फेक्ट है, ठीक है, यह चीज जो है, इसके बिल्कुल यहाँ पर नीचे आए, ठीक है, यह जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं, यह प्रोजेक्ट को देखने में थोड़ा सच्छा बनाती हैं, वह ज़्यादो कुछ निया, अब यहाँ पर एक लेबल भी था, ठीक है, लेबल तो भूली गए भाई, लेबल में आते हैं, ठीक है, इसको क्लोज मारा, इसको भी क्लोज करते हैं, पर्फेक्ट, ठीक है, यहाँ पर लेबल में आते हैं, अब जे लेबल, जे लेबल एड़ इसके अंदर मैंने यहाँ पर लिखा, एड़, एमप, लो, अगर आप देख रहे हो तो मेरा जो यह है इसका जो फोर्गांट कलर है वो ब्लू है ठीक है तो इसका फोर्गांट कलर कलर ? .blue मेंने यहां पर किया, ये किया टाइप हो रहा है, ठीक है, इसको में प्रिए हम यहां पर ने किया, ठीक है, अब इसको राउन देते हैं, Set Bounds में यहां पर इसको किया, अरे, Set Bounds भी मैंने हां पर के, आप देख रहे हैं कि 380 तक तो मेरा 380 से इसको मृई इमेज ही इसको शुरू करते हैं 420 से इसको ठीक है फिर 420 30 मैंने यहां पर दिया एंड कहां तक जाएगी इसको लेके चलते हैं 420 से स्टार्ट हो रहा ना और अपना जो फ्रेम है वो 850 तक है ठीक है 400 तक लेके चलते हैं तो अब गाइन रहे को नहीं क्या लिए हो उसको देधे है ठीक है चलाते हैं अरे वह उसको आड़नी यहां आड है अधे, करते हैं पहले आठीक है तो यहां फे इसको आड کیा अड प चलाते हैं आँ छोटा आए बहुत इसको फोन चेंज करना वड़ेगा ठीक है फोन चेंज करना भूरी गया था हमें है सेक्ट फोन यहां पर किया हम इन्यू फोन तो फोन हम दो दे रहें वो दे रहे हैं हम तहो अधिक है और यहां पर फोन यहां पर font.plane ठीक है और कितना साइज देते हैं सब बहुत ठटी देते हैं चला के देखते हैं फिर अब एड्जेस कर देंगे इसको आँ यह तो पहले सी एड्जेस हुआ है ठीक है तो बिल्कुल परफेक्ट है तो अपना जो फ्रेम है वो बनके त्यार है ठीक है काफी अच्छा लग रहा है ठीक है तो या बिल्कुल ठीक है अब यहां पर एक चीज रहती है ठीक है यह सब तो हो गया लेकिन बटन तो लगाई नहीं ठीक है बटन रहते हैं अभी लगाने ठीक है तो अब मैं को यहां पर इवेंट से आदा है कि भाई इवेंट लगाना है इमें इंट से फिर में फिर में कोई आदा है रें button बिल लगाना है बतन तो मैं उलिगे यह ठीक है तो मैंने यहाँ पर लिखा J button B1 थीक है और कहां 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 लगाएं हाँ इस text will के नीम ची है ठीक है B1 is goes to new J button ठीक है और यहाँ पर लिखेंगे submit जहां पर जो भी आप लिखते हो बटन के ऊपर लिखा आता है ठीक है और यहां पर इसका set background में नहीं किया ठीक है ब्लैक कर देते हैं जैसा कि हम अपने साब इस बटनस में आप तक करते हैं ठीक है और फिर set foreground इसको white कर देते हैं कि black के ओपर जो लिखा है वो white लिखा है ठीक है और फिर इसको add करते हैं बीवन को ठीक है लेकिन उससे पहले इसका set bounds देना पड़ेगा तो set bounds मैंने हाँ पर दिया ठीक है बिल्कुल text field के नीचे आना चाहिए ठीक है तो 200 से start होगा ठीक है अब चला के देखते हैं perfect आना चाहिए मेरी ख्याल से बिल्कुल perfect आया है अब जब submit पे यहां पे बंदक क्लिक करेगा तो एक event परफोर्म होगाना चाहिए अब वो event लगाते हैं ठीक है जैसा कि हम पीछे लगाते हैं तो यहां पर सबसे पहले एक interface को मैं को implement करना ठीक है अब यह होता है हमारा इंपोर्ट जावर और awt.events.start ठीक है परफेक्ट है ठीक है अब b1 बटन जो है अपनो उस पे action listener लगाते हैं कि हमें भाई जब b1 बटन पे बंदक क्लिक करें तो कोई action परफोर्म हो तो एक यहां पे action listener लगाते हैं उस event को catch करने के लिए ठीक अब लेकिन एक method को override कराना पड़ेगा जोकी होता है public word action perform ठीक है पीछे बता चुका हो ना कि action perform क्यों override कराते हैं ठीक है इक पर फिर से बता रहेता हूं यह basic java core का concept है ठीक है अगर आपने abstract class of interface पढ़ी होगी तो आपको पहले से clear होगी यह चीज कि जब भी हम कोई interface को implement करा आते हैं यहां पर इस interface को implement कराया तो इसके अंदर जितने भी हमारे पास methods होते हैं ठीक है क्योंकि हमारे पास interface में method सिर्ट declared होते हैं डिफाइन नहीं होते हैं ठीक है अगर मैं आपको यहां पर इसको खोल के दिखा हूँ तो मिरे पास यहां पर method होगा यह रहा ठीक है action perform मे और अजमत्त होता है, यह भी एडिवल निए नीछे, छोड़ो, वैसे भी इन ले опас की ermता होता है, जब भी आप यहाँ पे सनम पर लग सेमिक्र्ण लगाते हैं, मतलब व उस फंक्शन को सिर्फ लिख्लHeir कर सकते वहां पर आपसे functions को complete कर सकते हो ठीक है लेकिन live the उस function को लेकिन जो भी class उस interface को implement करती हैं ठीक है उसको उस interface के सभी methods को override कराना पढ़ता है ठीक है जैसे कि मैंने हाफ पर action listener मेरा हा पर अम्ब्र इंटरमेंस के ऊह लिए है तो इसके इन सिए मेरे यहां पर ओवर्राइड करना पड़ेगा ठीक है ओवर्राइड कराते है एक चीज़ का ध्यान लगना पड़ता है ठीक है यहां पर concept आता है फंक्षन मेल अब यहां पर concept आता है method overriding का ठीक है method overriding आपको बहुत clear होने चाहिए यहां पर जो overriding कराते हुए function का नाम बिल्कुल वही दिया जाता है वही access modifier वही method return type ठीक है उस वही method का नाम और बिल्कुल predictor arguments वही arguments देते हैं ठीक है तो इसलिए मैं यहां पर अगर आप यह mistake कर दोगे इस function को overriding कराते हुए तो चलेगा नहीं ठीक है एंग ठीक है टो सीधा मेंको यहां फे उपर बंदेने तो जो बंदेने असे तो निकालनां थो नहीं भी रहेगा इंगी कि इस बाद फिर age है ठीक है age वाली मेरी टीक्ट को निकालते हैं तो तो टीटू.getTex मैंने आपर किया, ठीक है, टीटू.getTex मैंने आपर किया, मिरे पास कितनी text fields है मैं गिन देता हूं, एक दो, तीन, चार, पांच, छे text fields है, ठीक है, तो इसको मारा copy, बार-बार लिखना पढ़ रहा है, यह, यह तो भाई, जाता हो गया, तो आठ बार हो गया ठीक है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, ठीक है, अब मेरे पास जो fields है, वो है, salary phone, आधार, email, ठीक है, तो मैंने आप पर दिया, अरे, क्या हो रहा है, T3 से निकलेगी, यह निकलेगी, T4 से, निकलेगी, T5 से, यह निकलेगी, T6 से, परफेक्ट बिल्कुल, तो text fields से value निकल चुकी है, अब मेको value निकालनी है, अब मेको वहां से, कहां से, radio button से, ठीक है, radio button में मेको चेक करना है, कि बंदे ने male select किया है, या फिर female select किया, तो दोनों में से, एक value उठानी है, ठीक है, अब मेको दोनों value चाहिए, एक value चाहिए, बंदे ने male select किया है, पर बंदे ने female select किया है, ठीक है, जहें थेर्डू्द अपने बास नीहांु ठीके है यह लिमिटेशन है ठीके से मेल और फीमेल की आप्शेन है यह वो R2 select हुआ है ठीक है अगर वो R1 select हुआ है if R1 is selected ठीक है तो मैं इसको gender में डालना है में को male ठीक है तो मैंने male यहाँ पे डाला ठीक है else if अगर बंदे ने R2 select किया है ठीक है is selected ठीक है तो यहाँ पे gender में डालना है female male या ठीक है इसके M को capital करते हैं ठीक है ठीक है इस selected function होता है अपने पास यहाँ पर तो इसको एक string में ले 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 लेते हैं लेकिन यहाँ पर सभी मेरे पास जितनी values आएंगी वो strings आएंगी ठीक है अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाओ कि मेरे पास जितनी values है वो सभी strings है ठीक है यहाँ पर बंदा कुछ भरेगा वास age को छोड़के ठीक है लेकिन यहाँ पर confusion होगी तो मैंने सभी को string ले ले इवन डॉट और एक method होता है अपने बाद get selected item तो मैंने यहाँ पर लिखा get selected, index नहीं item, get selected item ठीक है अब यह जो है वो return करेगा मैंको जो बंदा वहाँ पर select करेगा ठीक है यहाँ पर जो बंदा select करेगा यह मैंको उसको return कर देगा ठीक है लेकिन अब problem यह है कि get selected item जो method है व बना बड़ेगा तो मैंको हाँ पर typecast कर ना बड़ेगा तो इसको तो मैंने हाँ पर लिखा string ठीक है perfect बिल्कुल चल गया एक ठीक है अब query बनाते है ठीक है सबसे पहले database में जाके उसकी table बना लेते है ठीक है तो mysql खोलता हूँ मैं mysql बंद कर देता हूँ मैं अरे या databases अपने पास कौन-कौन-से databases है देख लेते हैं show databases इसमें से जो अपना जो database वह है project HMS ठीक है project HMS मैंने यहाँ पर किया database change ठीक है अब यहाँ पर मिर पास कौन-कौन-से tables है वो भी देख लेते है show tables मिर पास एक table login के नाम से अपने make को यहाँ पर नई table बनानी है create table create table और यह होगी में यह employee के नाम से ठीक है अब employee के नाम से मेरे पास table होगी अब कौन-कौन-कौन-सी fields है अपने पास उसके हिसाब से table बनाते है ठीक है अदे यह mysql workbench खुल गया पीछे आँ इसको close मालते है ठीक है उसकी जरुद नहीं है लिअ ठीक है तो इसको उपर करुघा, मैंने सबसे पहले पीलद आपने बास पीलद बटर नेम है तो में इम मैने दिया वेयर के है और इसको दीया ठटी ठीक है, फिर अपने बास age है एज़ने दिया वैर्केर और ये एज कितने कोलमस तो गोगा ये अपने पास तक होगा, फिर अपने पास है, फिर सेलरी है, salary, where care मैं यहाँ पर दिया और यह 20 columns तक है, ठीक है फिर phone number है, where care यह 15 columns तक यह फिर आधार number है यह where care यह भी 15 columns तक ठीक है, फिर अपना email है ठीक है, where care और यह 30 columns तक ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं name, age, gender, job, salary phone, आधार email, और सब भी where care है createable employee, ठीक है ठीक है, ठीक है, ठीक है ठीक है, ठीक है, ठीक है तो, select star from select star from employee किया मैंने हाँ पर तो empty set आएगा, empty set आएगा ठीक है, बिल्कूल ठीक है ठीक है, तो अब मैं को यहाँ पर एक string बनानी है, ठीक है, string भी बनानी है अब connection class का object बनाना है, तो मैंने यहाँ पर सबसे बएले connection class का object बनाना है, ठीक है यहाँ पर यहाँ पर मैंने लिखा string str, अब यहाँ पर एक string बना रहा हूँ है, ठीक है, value insert करनी है, मैं को तो सबसे पहले यह लगाया, उसके बाद यह लगाया, फिर plus लगाया, अब इसके बीच में value लिखनी है, ठीक है तो कितनी values हैं, उस सब को यहाँ पर सबसे पहले, values कितनी हैं अपनी थोड़ा shortcut मारते हैं 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 values हैं, ठीक है, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ठीक है, तो अपने बाद 8 values थी, ठीक है, अब 8 ही variables हैं ठीक है, सबसे पहला जो variable है वो अपना name है, ठीक है, यह लिखने में बहुत महनत लगती है, इसलिए मैं ऐसे लिखा है ठीक है, उसके बाद अपने पास age है, ठीक है, age के बाद अपने पास salary है, ठीक है, फिर अपने पास phone है, phone के बाद अपने पास, अरे, नहीं, यह ऐसे नहीं होगा, ठीक है, यह ऐसे नहीं होगा, यह इस हिसाप से होगा, जिस हिसाप से आपकी query है, उस हिसाप से होगा, मैं उपर मैंने जिया क्या किया हुए कि जितने मेरे text fields की values है उन सब को मैंने एक साथ लिखा हुए फिर radio button है फिर मेरे comm box है लेकिन अगर आप लेकिन यहाँ पर problem यह है कि मैं इस हिसाब से values को database में नहीं भेज सकता हुए इसके हिसाब से मेरे values है वो पहले name है फिर age है फिर gender है फिर job है फिर इसके हिसाब से हिसाब से यहां पर values आएंगे ठीक मैं बहुत भाँत ध्यान रखना है ठीक हम तो सबसे नहीं भेज में थीो भंदा तो इसके बाब फिर मेरे पास gender है, job है and salary है, ठीक है, तो मेरे पास यहां पर gender है, फिर मेरे पास यहां पर job है, and फिर मेरे पास यहां पर salary है, salary के बाद मेरे पास यहां पर phone है, अधार है और email है, phone है, अधार है, and email है, चल गया, या, चल गया, बिल्कुल perfect है, कोई दिकती नहीं है, ठीक है, फिर उसके बाद मेंको यहां पर result set का object बनाना है अब try cache लगेगा ठीक है क्योंकि अब अपनी जो query है उसको execute कराया है तो यहां पर try cache आएगा ठीक है क्योंकि external database के साथ हम यहां पर काम कर रहे हैं ठीक है ठीक है execute query की हैं पर हमने और यहां पर लिखेंगे यही..! स्की आईगा ठीक है और फिर यहां पर यहां पर ऑपजयक्त नहीं बनाया यहां पर यह सब चीज़ें करने की तो जरुवत ही नहीं है तो यहां पर c.s.executeQuery लिखा मैंने हाँ पर क्योंकि क्योंकि यहां से क्योंकि यहां पर हमने values को match करा रहे हैं ठीकि लोग इन में हमने गया कि हमने values को match करा था कि database में values को डालना है तो उसको result नहीं चाहिए नहीं result नहीं चाहिए तो हमें result set class की जरुवत ही नहीं है क्योंकि वह तो result करता है ठीक है तो आप यहां पर से इतना भी लिखेगे ना यह तब भी चल जाए ठीक है और फिर इतना होने के बाद आपको यहां पर लिखना है option pane ठीक है dot show message dialogue show message dialogue formatting null करते है और फिर यहां पर message pop-up कराते है edit ठीक है तो यहां पर dialogue आएगा यह सब करने के बाद ठीक है अब चलाता हूँ option pane नहीं चल रहा option pane में अर्र है यहां पर यह नहीं आएगा ठीक है यह option pane को यह method नहीं है method से method call कर रहो option pane एक class है जिसके अंदर setting method होता है यह वाला show message dialogue ठीक है आपको देखे दिखा भी सकता हूँ option pane के अंदर में पास यह method होगा हाँ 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 कहा है कहा है ऩाँ है यहां पर उत हम भ्थ बदी class है भाई ठीक है तो इहां पर देख़ो यह है, show input dialogue इसमें कआपको उसर से veto on पर यह भी ले सकते हिर्ड show message तो यह बिल्कु ठीक है और फिर ओके करते ही इस डॉट सेट विजिबल पॉस मतलब इसको मैं फोर्स करना हूं इस डॉट सेट विजिबल मतलब वो अपने बंद भी जाएगा हां या ठीक है चलना चाहिए चलागे देखते हैं ठीक है नेमेड करते हैं मार्टिन सपोस ठीक है और एज सपोस 52 बंदा क्या है बंदा मेल है ठीक है बंदा मैनेजर रखते हैं सेलरी कितनी है 85,000 है ठीक है फोन 12345678910 एंजल का फोन नंबर 12345678910 1112 ठीक है 12 बुटिस का अधान नंबर और ओढंबर 12345… ठीक है बिल्कुल परफेक्टसमिय्ट किया मैने तो कोई embryo lod frater 272 थे अगर supplement होने फुछ नहीं आया तो पर एकसेप्शन है इसको print कराते हैं, क्या exception है, तब पता चलेगा, print ln किया मैंने हाँ पर, ln मैंने यहाँ पर डाला e, ठीक है, ln मैंने हाँ पर e डाला आप चलाकते हैं, तो exception अपने पास print होईगी, इसको ऐसी print करा लेते हैं, क्या exception है, cannot issue data manipulation statement with execute query, अरे ठीक है, ठीक है, ठीक है, my bad, my bad, ठीक है तो, problem यह है, हमारे पास फंक्षनों होते हैं, मेरे बिल्कुल धिहान ने रख कि मैं क्या लिख रहा हूँ, ठीक है, मेरे पास यहाँ पर दो फंक्षनों होते हैं, होता है एक होता है execute query एक होता है execute update ठीक है, execute query हम तब यूज करते हैं अगर हमे database में से values को निकालना है, जैसे हमने login class में किया था हमने data बेसमें से values को निकालकर उसको match कि यूजर authenticate है या नहीं है ठीक है अगर authentication हमने उसको तो mainly Claudia цен exist करते हैं, आगर हमगी डेटाबेस में को लियू दूनाए, ठीक है valsf निक आल रहें। लेकिन हम यहां पर क्या कर रहे हैं हम database की टेबल है उसमें वल्यूब से है, स्थाल तो यहां पर टेबल को मोडिकवाइक कर रहे हैं हम यहां पर database में से value उठानी रहें, उसमें value डाल रहे हैं, ठीक है, हम उसकी value को update कर रहे हैं, अगर आप यहां पर देखोगे, तो यहां पर empty set लिखा रहे था, ठीक है, कि अभी यह खाली है, अगर मैं वहां पर कुछ डालता हूँ, तो यह जो value है, empty set यह update होगी, और वहां यहां पर में पास एक row आजाएगी पूरी, table में, तो मैं value को update करा रहा हूँ, इसलिए यहां पर execute query यूज़नी होगा, यहां पर execute update, तो I hope कहानी समझाई होगी, ठीक है, मैंने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया था, कि यहां पर execute update आएगा, ठीक है, मेरे दिमाग से निकल गया ठीक है, या ठीक है, तो इतना, या ठीक है, तो चल जाना चाहिए, ठीक है, shift F6 दबाया है, मैंने, मार्टन भरते है नाम, बंदेगा, मार्टन भरते है नाम, बंदेगा, ठीक है, एज कितनी है, 52, बंदा मेल है, मैनेजर है, job salary 90,000, ठीक है, फोन नमबर 12345678910, ट्वेज़ ट्वेजिस काधार नमबर 12345678910, 1112, ठीक है, इमेल इस martinadgoritgmail.com, ठीक है, अमिट किया, या, new employee added, मतलब जो, अब new employee मेरा add हो चुका है, ठीक है, मतलब जो data अपना है, वो database में जा चुका है, ठीक है, अब आपको दिखाता में हूँ, ठीक है, and मैने हापे set visible false लगाया है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, यहां से result मेरा true आया, यहां से result मेरा true आया, तब वो इस option पर गए, और यहां से result मेरा false आता, जैसा कि पीछे अभी होआ था, मैने हापे execute query लिखावा था, तो वो उसके आग्यों भढ़ा ही नहीं, वो सीधा यहां पर catch statement में आगे, और उस यहां से आगे गया ही नहीं, लेकिन अब जो मेरी statement है, वो execute हुई है, तो वो सीधा next statement पर है, जो कि J option pain वाली statement है, उसमें यहां पर मैंको एक dialogue pop-up किया, जो कि है new employee edit, ठीक है, और फिर, जैसे मैंने वहां पर, जो मेरी execution थी, code execution वो वहां पर रूख गई थी, उस dialogue पर, जैसे तो अगर अब मैं आपको database भी दिखा हूँ, तो इसको पहले थोड़ा उपर करते हैं, और इसको उपर करके, यह क्या हो गया, यह, select staff from employee, ठीक है, तो martin और 52 जो values मैंने भरी थी मापे, वो सा values यहां पर database में आ चुकी है, ठीक है, तो I hope थोड़ी clarity बनी होगी, काफी कुछ explain करना बढ़ा है हाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो यार, बाकी देखते हैं, next video में, ठीक है, next class बनाते हैं, अपनी next video में, ठीक है, वो जो class होगी, वो add rooms वाली class होगी, यह थी है हमारी add employee, ठीक है, इसको cancel करते हैं, ठीक है, तो अगर video पसंद आई है, तो like जो करना, ठीक है ठीक है, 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 ठीक